नमस्कार। माननीय प्रधानमंत्री जी के यशस्वी नेतृत्व में डिजिटल इंडिया अभियान के सात वर्ष पूरे हो गए हैं। मिनिमम गवर्नमेंट, मैक्सिमम गवर्नेंस माननीय प्रधानमंत्री जी का संकल्प है। उनके इस सपने को पूरा करने में डिजिटल इंडिया अभियान की बड़ी भूमिका है। डिजिटल इंडिया अभियान नए भारत के निर्माण में मील का पत्थर साबित हो रहा है। इस अभियान ने ई गवर्नेंस के माध्यम से शासन की योजनाओं को आम जन तक पहुँचाया है। उत्तर प्रदेश ई गवर्नेंस के क्षेत्र में अग्रणी राज्य है। प्रदेश सरकार द्वारा प्रत्येक व्यक्ति तक शासन की योजनाओं को पहुँचाने के लिए तकनीक का भरपूर उपयोग किया है। इसका पूरा लाभ आम जनता को मिल भी रहा है। आज प्रदेश जो कुछ करने में सफल है, इसके पीछे माननीय प्रधानमंत्री जी का मार्गदर्शन एवं नेतृत्व ही हम सभी का सबसे बड़ा संबल है। इसके कारण आज उत्तर प्रदेश बीमारू राज्य की श्रृंखला से उठकर एक स्वावलंबी और समर्थ प्रदेश बनने की ओर अग्रसर हुआ है। राज्य सरकार मार्च 2017 से सत्ता में आने के बाद से ही तकनीक के बेहतर प्रयोग से भ्रष्टाचार मुक्त व्यवस्था देने के लिए संकल्पित है। इस संकल्प को सिद्धि में बदलने के लिए प्रदेश में सामाजिक सुरक्षा, पेंशन योजना की राशि, छात्रवृत्ति, शुल्क प्रतिपूर्ति, विभिन्न लाभार्थी परक योजनाओं का अनुदान, परिषदीय विद्यालयों के छात्र छात्राओं को यूनिफॉर्म, स्कूल बैग, स्वेटर, जूता मोजा की धनराशि, कृषकों को उनकी उपज के विक्रय का भुगतान आदि सीधे लाभार्थियों के बैंक खातों में हस्तांतरित किया जा रहा है। डीबीटी के माध्यम से शासन की योजनाओं को अंतिम व्यक्ति तक पहुँचाने के उत्साहवर्धक परिणाम आए हैं। कोरोना कालखंड की विषम परिस्थितियों में डीबीटी को अपनाकर जरूरतमंदों तक आवश्यक वित्तीय सहायता उपलब्ध कराने में भी काफ़ी सुविधा हुई है। उत्तर प्रदेश एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने की राह पर तेज़ी से अग्रसर हुआ है। निवेश और रोज़गार के नए मार्ग इसके माध्यम से प्रशस्त कर रहा है। ऐसे सकारात्मक माहौल में प्रदेश के युवाओं को डिजिटल रूप से सशक्त और सक्षम बनाने के लिए राज्य सरकार द्वारा उन्हें टैबलेट एवं स्मार्टफोन निःशुल्क उपलब्ध कराए जा रहे हैं। आगामी पाँच वर्ष में कुल दो करोड़ नौजवानों को टैबलेट और स्मार्टफोन वितरित किए जाने का लक्ष्य है। राज्य सरकार प्रदेश के गाँवों को स्मार्ट गाँव बनाने के लिए गंभीरता से प्रयास कर रही है। इसे ध्यान में रखकर ग्राम पंचायत के ग्राम कार्यालय, ग्राम सचिवालय के रूप में हाई स्पीड विश्वसनीय इंटरनेट कनेक्टिविटी उपलब्ध कराए जाने की दिशा में तेज़ी के साथ अग्रसर हुए हैं। यह भी फैसला लिया गया है कि ग्राम सचिवालय का भवन के 50 मीटर के दायरे में ग्रामीण जन के लिए फ्री वाईफाई की सुविधा भी उपलब्ध कराई जाएगी। ग्रामीण अंचलों में प्रदेश सरकार द्वारा डेढ़ लाख से अधिक जन सेवा केंद्रों के माध्यम से शासकीय सेवाएँ आम जनमानस को उपलब्ध कराई जा रही हैं। इस प्रकार राज्य सरकार माननीय प्रधानमंत्री जी के डिजिटल इंडिया के सपने को साकार करते हुए सभी नागरिकों को बेहतर सुविधा उपलब्ध करा रही है।